हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका हमने चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट किया था, TRIANGLE. ठीक है, हम EXERCISE 6.2 पढ़ रहे थे, जिसके मैंने क्वेश्चन नंबर 8 तक आपको सॉल्व करा दिए हैं। आज की क्लास में आपको question number 9 and question number 10 solve कराने वाला हूँ। ठीक है, इसके बाद ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी, फिर हम EXERCISE 6.3 स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि आज के हमारे सवाल क्या हैं। देखिए स्टूडेंट, आपके सामने क्वेश्चन नंबर 9 लिखा हुआ है। क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 9 में? A B C D is a trapezium, ठीक है, in which A B parallel D C and its diagonals intersect each other at the point O. Show that A O upon B O is equal to C O upon D O. मतलब आपको ए बी सी डी एक क्या दिया है? ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम क्या होता है? ट्रेपेजियम एक स्पेशल टाइप का क्या होता है? क्वाड्रिलेटरल होता है। ठीक है, कैसे स्पेशल होता है? इसमें एक पेयर, पेयर मतलब दो लाइंस, जैसे ए बी एक लाइन आप ले लो और ये ले लो सी डी या डी सी, इसका एक जो पेयर होगा वो क्या होगा? पैरेलल होगा। ठीक है, तो उसको हम कहेंगे कि वो क्या है? ट्रेपेजियम है। यहाँ मैं बता दिया कि ए बी सी डी एक ट्रेपेजियम है, जहाँ पर ए बी क्या है? पैरेलल है डी सी के। ये ए बी क्या है? पैरेलल है डी सी के। ठीक है, अच्छा, ट्रेपेजियम के बारे में और डिटेल में अगर आपको जानना है तो आप इसी प्लेलिस्ट में इसी चैप्टर का इंट्रो वीडियो देखिए, उसमें मैंने डिटेल में क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में बताया है, जहाँ पर ट्रेपेजियम के बारे में भी आपको आसानी से पता चल जाएगा। ठीक, अब आगे सवाल क्या बोलता है? And its diagonals intersect each other. अगर हम इस ट्रेपेजियम के डायगोनल खींच दें ए सी फिर बी डी, तो ये कहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं एक दूसरे को? पॉइंट ओ पर। ठीक, तो हमें शो करना है, प्रूफ करना है कि A O upon B O is equal to C O upon D O. ठीक है, सबसे पहले आप क्या लिखोगे, आपको क्या गिवन है, ठीक है, क्या क्या बता दिया गया है आपको। सबसे पहले आपको क्या बताया गया है कि quadrilateral A B C D, quadrilateral A B C D is a trapezium. ठीक है, ट्रेपेजियम मतलब एक पेयर क्या होगा इसका? पैरेलल होगा। ठीक है, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, मैथमेटिकल मीनिंग कि ए बी क्या है? पैरेलल हो गया डी सी के। ठीक, अब टू प्रूफ में क्या लिखोगे आप? टू प्रूफ हमको क्या करना है?
हमें करना है A O upon B O is equal to C O upon D O, ये हमें प्रूफ करना है। अभी ऐसे तो प्रूफ होगा नहीं, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा हमको, रचना करनी पड़ेगी इसकी। कंस्ट्रक्शन हम क्या करते हैं, ए डी पर एक पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है, पॉइंट है पी, और उससे हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि ओ से होते हुए जाती है कहाँ पर, बी सी पर। तो बी सी को कहाँ पर इंटरसेक्ट करती है, क्यू पॉइंट पर, ठीक है। तो यहाँ लिख लेना आप ड्रॉ पी, है ना, थ्रू, ये क्या हो जाएगा, थ्रू ओ। यहाँ पी क्यू कर लेना, draw P Q through O which is parallel to, which is parallel, है ना, किसके पैरेलल है, पैरेलल टू ए बी, ठीक है। हमने पी क्यू एक ऐसी लाइन खींची है जो क्यू से, जो ओ पॉइंट से होकर जा रही है, पासिंग हो रही है, और किसके पैरेलल है, ए बी के। तो ए बी किसके पैरेलल है, सी डी के। तो पी क्यू किसके पैरेलल हो जाएगा, सी डी के। मतलब पी क्यू ए बी के भी पैरेलल होगा और सी डी के भी पैरेलल होगा, है ना। मतलब ए बी जो आप, सॉरी पी क्यू जो आपने ड्रॉ किया है वो ए बी के भी पैरेलल और सी डी के भी पैरेलल या डी सी के पैरेलल। ये कंस्ट्रक्शन हो गया। अब प्रूफ देखते हैं कि प्रूफ हमको क्या करना है, प्रूफ समझ लेते हैं। हमें ये प्रूफ करना है, ठीक। सबसे पहले आप देखिए हम क्या ले लेते हैं, एक लाइन ले लेते हैं पी ओ। पूरी लाइन पी क्यू अगर पैरेलल है तो पी ओ भी पैरेलल होगी दोनों के, ठीक। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं in triangle A D C, in triangle A D C. अब ध्यान से देखना, triangle A D C, A D और ये सी। यहाँ पर देखो आप पी ओ, ये पी ओ क्या है, इसके पैरेलल, मतलब यहाँ पर क्या लग रहा है, यहाँ पर थेल्स थ्योरम लग रहा है, ठीक है। Basic proportionality theorem, Thales theorem हम यहाँ लगा सकते हैं क्योंकि ये दोनों लाइन क्या है, पैरेलल। तो आप यहाँ लिख सकते हो पी ओ पैरेलल है किसके, डी सी के। तो थेल्स थ्योरम के अकॉर्डिंग हम क्या लिख सकते हैं, A P upon P D बराबर क्या जाएगा, ए ओ अपॉन इस सी ओ को हम क्या लिख लेते हैं, ओ सी को हम लिख लेते हैं सी ओ, क्योंकि प्रूफ हमें सी ओ के फॉर्म में करना है, तो सी ओ लिखो चाहे ओ सी, दोनों सेम है, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन वन, क्लियर। अब हम लेते हैं, अब हम दूसरा TRIANGLE लेते हैं, इन TRIANGLE ए डी बी। अब ध्यान से देखो, हम TRIANGLE ले रहे हैं ए डी और B, in triangle A D B. यहाँ पर पी ओ को हम एक बार डी सी के पैरेलल कर चुके हैं, अब हम इसके पैरेलल करेंगे ए बी के। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, पी ओ जो है वो पैरेलल है किसके, ए बी के, ठीक है। अब ये इसके पैरेलल है तो हम क्या लिख सकते हैं, अगर आप ए पॉइंट से लेना शुरू करोगे तो ये क्या आ जाएगा, A P upon P D.
ठीक, इसके पैरेलल होगा, यहाँ बी से लोगे तो B O upon O D, मतलब बी ओ अपॉन क्या आना चाहिए, ओ डी, तो ओ डी को आप क्या लिख सकते हो, डी ओ। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया टू। ये दोनों चीज़ें कहाँ से लिख दी आपने, ये बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से या थेल्स थ्योरम से। ये भी कहाँ से लिख दी हमने, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या थेल्स थ्योरम। ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट हम लिख सकते हैं। अब आप देखिए by equation one and two, by equation one and two क्या होगा, इसका लेफ्ट हैंड देखिए, लेफ्ट में जो वैल्यू है वन में वही राइट में, वही सेकंड इक्वेशन में भी है। ठीक, तो दोनों इक्वेशन में देखिए लेफ्ट हैंड की वैल्यू अगर इक्वल है तो राइट हैंड की वैल्यू भी आप क्या कर सकते हो, इक्वल कर सकते हो। मतलब ए ओ अपॉन सी ओ बराबर आप क्या लिख सकते हो, B O upon D O. ठीक है, पर प्रूफ तो अभी भी नहीं हुआ क्योंकि ए ओ के अपॉन में बी ओ आना चाहिए। तो आप जानते हो कि जब बराबर का साइन लगा हो तो दोनों तरफ आप इसको क्या कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो। तो बी ओ को हम अगर यहाँ ले आएंगे तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ इसको, अगर हम यहाँ लेके आएंगे तो ए ओ के अपॉन में क्या आ जाएगा, बी ओ। ठीक है, और सी ओ ऊपर चला जाएगा तो सी ओ अपॉन क्या हो जाएगा, डी ओ। और यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। ठीक है, यही हमें क्या करना था, प्रूफ। तो आगे समझ में क्वेश्चन नंबर नाइन का सॉल्यूशन। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। ये आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, क्या बोल रहा है, in the diagonals of a quadrilateral A B C D intersect each other at the point O such that A O upon B O is equal to C O upon D O. Show that A B C D is a trapezium. ठीक, मतलब हमें एक क्वाड्रिलेटरल दिया गया है, क्वाड्रिलेटरल का नाम है ए बी सी डी। इसको साइन भी बना सकते हो आप ऐसा, क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी। हमें बताया गया कि एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, ये नहीं बोला कि ये ट्रेपेजियम है। ठीक है, सिर्फ क्या बोल रहा है कि एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी जिसके डायगोनल खींचने पर वो ओ पर क्या करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं। और कैसे इंटरसेक्ट करते हैं, इंटरसेक्ट ऐसे करते हैं कि ए ओ अपॉन बी ओ बराबर क्या है, सी ओ अपॉन डी ओ। ठीक, इस तरह से वो इंटरसेक्ट करते हैं। तो हमें बताना है कि show that A B C D is a trapezium. अब हमें क्या बताना है कि ये जो आपने क्वाड्रिलेटरल लिया है ये क्या है, हमारा ट्रेपेजियम है। क्लियर। अब देखिए गिवन में क्या है, सबसे पहले गिवन लिखते हैं हम। तो जो क्वेश्चन में हमें बता दिया है वही हम लिख देंगे कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी में, क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, ये ट्रेपेजियम नहीं है, ये प्रूफ करना है। अभी ये सिर्फ quadrilateral, quadrilateral A B C D में क्या है, ए ओ अपॉन बी ओ is equal to क्या है, C O upon D O, ये हमें बता दिया गया, गिवन है, ठीक है। In quadrilateral A B C D A O upon B O is equal to C O upon D O. Proof क्या करना है, टू प्रूफ में क्या लिखोगे, टू प्रूफ है हमारे पास, हमको बताना है कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी क्या है, इज आ ट्रेपेजियम, ठीक है। अब ट्रेपेजियम बोलने से तो प्रूफ नहीं होता है, है ना। अभी मैंने बताया कि ट्रेपेजियम प्रूफ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस क्वाड्रिलेटरल का एक पेयर क्या करना पड़ेगा, पैरेलल प्रूफ करना पड़ेगा। तो आप पेयर देख रहे हो ए बी और सी डी अगर हम ले लें तो हमें एक्चुअली में क्या प्रूफ करना है कि ए बी पैरेलल क्या है, डी सी। तो हम बोल सकते हैं कि ए बी सी डी क्या है, एक ट्रेपेजियम है, ठीक। इसका मतलब मैथमेटिकली हमें क्या करना है, A B parallel D C हमें शो करना है, ठीक। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। सेम वही कंस्ट्रक्शन है, ए डी पर एक पॉइंट ले लीजिए, इसको हम यहाँ से ऐसे ड्रॉ करते हैं जो ओ से होकर जाता है और कहाँ पर बी सी पर क्यू पॉइंट पर मिलता है। तो आप इसको ले, लिख लेना, draw P Q which is passing through, passing through O, ठीक है, कहाँ, पॉइंट ओ, ठीक। हमने एक ऐसी लाइन ड्रॉ करी पी क्यू जो कहाँ से ओ से होकर जाती, ठीक है। अब आपको पी ओ या पी क्यू क्या बोलना है, पी क्यू ऐसा ड्रॉ करना है कि आप किसी एक पेयर के क्या कर सकते हो, इसको पैरेलल कर सकते हो। दोनों के पैरेलल ड्रॉ नहीं करना है, एक के पैरेलल ड्रॉ करना है और दूसरे का हमको प्रूफ करना पड़ेगा। अगर हम कंस्ट्रक्शन में ही अगर पूरा ड्रॉ कर देंगे तो वो तो आंसर ही बन जाएगा, है ना, आंसर हम ड्रॉ नहीं कर सकते। तो हमें क्या करना है, हमें पी क्यू को ऐसा ड्रॉ करना है, या तो आप ए बी के पैरेलल ड्रॉ कर लो या सी डी के पैरेलल। तो हम करते हैं पी क्यू को ए बी के पैरेलल ड्रॉ, ठीक है। अभी क्योंकि हमें पता नहीं है कि ए बी इसके पैरेलल है कि नहीं है, वो तो हमें प्रूफ ही करना है। अगर हम वो प्रूफ कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, ट्रेपेजियम हो जाएगा। लेकिन हमने कंस्ट्रक्शन ऐसा किया कि पी क्यू जो है वो सिर्फ ए बी के पैरेलल, ठीक है। तो पी ओ भी क्या होगा, ए बी के पैरेलल ही होगा क्योंकि वो उसी का पार्ट है, ठीक है। इतना अंडरस्टूड है। अब देखते हैं हम प्रूफ, प्रूफ देखिए। अब देखिए प्रूफ में क्या करना है, हम ले लेते हैं इन TRIANGLE पी ओ जो है, पी ओ किसके पैरेलल है, ए बी के पैरेलल। तो हम TRIANGLE ले लेते हैं इन TRIANGLE ए डी बी, In triangle ADB। इसमें क्या है, PO जो है पैरेलल है किसके, AB के। तो इसमें आप क्या लगा सकते हो, थेल्स थ्योरम लगा सकते हो, BPT है ना। तो कैसे लगेगा, AP upon PD, same वही आ जाएगा, AP upon PD किसके बराबर होगा, यहाँ से आपने ADB TRIANGLE लिया है तो यहाँ से ले रहे हो AP upon BD, तो यहाँ से BO upon क्या लिखना पड़ेगा, OD। तो क्या जाएगा, BO upon OD। OD लोगे तो OD की जगह हम क्या लिख दे रहे हैं, DO, ठीक है। अच्छा, आपको ये डाउट हो सकता है आपने यहाँ से क्यों नहीं लिया D से, तो आप यहाँ से भी लिख सकते हो DP upon AP बराबर DO upon OB। जब आप उसको उल्टा करोगे, ऊपर नीचे करोगे, तो भी आपको यही स्टेटमेंट मिलेगा, यही वाला, कहीं से भी लगाओ आएगा वही, ठीक है। तो इससे कंफ्यूज नहीं होना कि यहीं से लेना है, यहाँ से भी आप ले सकते हो, क्लियर। तो हमारे पास एक इक्वेशन आ गया, ये AP upon PD बराबर BO upon DO, इतना क्लियर है आगे समझ में। अब देखिए, अब हमें गिवन, गिवन क्या है हमें, अब हमें जो गिवन है हम वो लिख लेते हैं। हमें बताया गया है AO upon BO is equal to क्या है, CO upon DO, ठीक। हम BO को DO के साथ बनाते हैं, क्यों, यहाँ इक्वेशन 1 में BO upon DO है, हमें गिवन है क्या AO upon BO, हम पहले इसको यहाँ ले जाते हैं और इसको यहाँ ले आते हैं, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा AO upon CO बराबर क्या बन जाएगा, BO upon DO, ठीक। अब आप इसको देख सकते हो अच्छे से, ये बन गया इक्वेशन नंबर 2, ठीक है। Equation by equation by equation 1 and 2, क्या दिख रहा है आपको 1 एंड 2 में, लेफ्ट हैंड जो देखो AP upon PD, ठीक है, और left hand AO upon CO, ये तो अनइक्वल है, लेकिन राइट हैंड देखो BO upon DO बराबर BO upon DO, तो इसमें राइट हैंड अगर इक्वल है तो लेफ्ट हैंड हम क्या लिख सकते हैं, इक्वल लिख सकते हैं, ठीक है। राइट हैंड बराबर है। अच्छा, ये दोनों कहाँ से आए हैं, ये लिख लेना आप BPT, ठीक है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ठीक है, और ये तो गिवन है। हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, राइट हैंड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड भी क्या हो जाएगा, इक्वल, तो AP upon PD, sorry PD हो जाएगा ये, AP upon PD is equal to क्या हो जाएगा, AO upon CO, यही आएगा, ठीक है। अब आप इस स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए, ये क्या है, ये AP upon PD, तो कहाँ AP, AP upon में क्या है, PD, किसके इक्वल है, AO upon में क्या है, OC।
ठीक है, तो इससे आपको क्या समझ में आ रहा है, ये क्या दिया हुआ है, ये है कन्वर्स ऑफ थेल्स थ्योरम। क्या है? Converse of BPT, basic proportionality theorem या थेल्स थ्योरम का क्या है ये कन्वर्स। ठीक है, कि अगर ये रेशो दिया हो तो ये जो लाइन दी है आपको, ये जो दो लाइन दिख रही हैं, ये दोनों क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, तो बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी हम क्या बोल सकते हैं कि पीओ जो है वो पैरेलल है किसके, डीसी के। ठीक है, अब ये प्रूफ करके हमें क्या फ़ायदा हो रहा है, तो ध्यान से देखिए, यहाँ बता दे रहा हूँ। ये प्रूफ करके हमको क्या फ़ायदा हुआ, हमें पता है कि पीओ जो है वो पैरेलल है किसके, ए बी के। ठीक है, पीओ जो लाइन है वो ए बी के पैरेलल थी, हमने प्रूफ क्या कर दिया, पीओ जो लाइन है वो डीसी के भी पैरेलल है। ठीक है, जैसे आप जानते हो कि पीओ बराबर ए बी लिखा होता और पीओ बराबर डीसी लिखा होता, तो लेफ्ट हैंड इक्वल है तो राइट भी इक्वल होगा, मतलब ए बी भी डीसी के इक्वल आता। वैसे ही पैरेलल में कॉन्सेप्ट चलता है कि पीओ अगर पैरेलल है ए बी के और पीओ पैरेलल है डीसी के, तो आप क्या लिख सकते हो कि अगर लेफ्ट हैंड दोनों पैरेलल हैं तो राइट भी क्या होंगे, पैरेलल होंगे, मतलब ए बी जो है वो पैरेलल होगा किसके, डीसी के। ठीक है, और which is also parallel to P O, which is also parallel to P Q, ये सब आपस में क्या है, पैरेलल है। और यही हमें प्रूफ करना था कि A B parallel D C, अगर हम ये प्रूफ कर दें तो हम क्या बोल सकते हैं कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी क्या है, एक ट्रेपेजियम है। क्लियर हो गया? आगे समझ में? बहुत आसान सवाल है, इन सवालों का बेसिक सिर्फ बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है या थेल्स थ्योरम, अगर आप वो अच्छे से कर सकते हो तो आप 6.2 के पूरे क्वेश्चन आसानी से लगा सकते हो। क्लियर? पर फिर भी अगर आपको कहीं पर कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट करके आप बता सकते हो, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। तो thanks for watching, for more update please like share and subscribe.